नमस्कार, जोहार, मेरा नाम है अवंतिका और आप देख रहे हैं the fourth pillar. ग्यारहवीं से तेरहवीं jpsc मुख्य परीक्षा का परिणाम जारी करने की मांग को लेकर युवा फिर सड़कों पर हैं। मंगलवार को अभ्यर्थियों ने आयोग दफ्तर का घेराव किया, मुख्य परीक्षा का परिणाम जारी करने की मांग की। अभ्यर्थियों ने इस दौरान आयोग के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की है। विधानसभा चुनाव की घोषणा और फिर आयोग के अध्यक्ष नीलिमा केरकेट्टा की बाईस अगस्त को सेवानिवृत्ति को लेकर अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा का नतीजा लटक जाने को लेकर आशंकित हैं। अभ्यर्थियों ने अपने शंकाएं मीडिया के सामने जाहिर की हैं।
आज के न्यूज़पेपर में देखे होंगे कि jpsc का जो कॉपी टी आर एल सब्जेक्ट में ऐसे लोगों को द्वारा जांचा गया जांचा गया है जो उसकी अर्हता पूरी नहीं करते हैं। इस कॉपी को जांच करने के लिए वैसे बुद्धिजीवियों लोगों को रखा जाता है जो पी जी कॉलेज में छः साल से वो प्रोफेसर हैं, लेकिन यहाँ पर देख रहे हैं कि इंटर में पढ़ाने वाले जो अनुबंध शिक्षक हैं, जो घंटी आधारित शिक्षक हैं या जो शिक्षक प्रतिनियुक्त तो एक साल हुई है उनकी, वैसे लोगों के द्वारा कॉपी जांचा गया है। jpsc शुरुआत से ही पहली jpsc से लेकर दसवीं jpsc तक लगातार जो है वो संदेह के घेरे में पड़े हुआ था। सी बी आई जांच के लेकर देखोगे पहली और दूसरी से तीसरी jpsc में गाय पर लेख लिखने वाले भी पदाधिकारी बन गए हैं। छठी jpsc में देखे होंगे कि जो क्वालिफाइंग पेपर था उसको मेरिट में लगा के रिजल्ट जारी करके hemant soren अपनी कार्यकाल में उसकी गिनती गिना रही है कि मैंने इतनी नियुक्तियां दिया। लेकिन अभी देख रहे हैं कि जब दैनिक भास्कर पेपर के माध्यम से जब जानकारी दी गई कि जो रिजल्ट होगा मेंस का वो अगस्त का प्रथम सप्ताह में होगा और द्वितीय सप्ताह से जो होगा इंटरव्यू का रिजल्ट होगा। लेकिन कल जाके जो jpsc के अध्यक्ष है उनका रिटायरमेंट होने जा रही है, लेकिन अभी तक रिजल्ट जारी नहीं किया जा रहा है। और यहाँ पर जो आयोग में जितने भी चेयरमैन हैं, चेयरमैन के अलावा जितने भी सदस्य हैं वो बहुत अलग अलग पार्टियों से उनके संबंध रखते हैं। उनके पति, किसी के भाई, किसी के रिश्तेदार बड़े पदों पर दूसरे पार्टियों में आसीन है। तो jpsc हमेशा चाहती है रिजल्ट को छात्रों को गुमराह करके इस प्रकार से रिजल्ट ना दे के छात्र कितना बार हताश के माहौल में आके बार बार jpsc के कार्यालय पर आके घेराव करने आए।
गौरतलब है कि करीब एक हफ्ते पहले भी दो सौ अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा के नतीजे जारी करने की मांग को लेकर आयोग के दफ्तर गए थे। छात्रों के डेलीगेशन ने अध्यक्ष नीलिमा केरकेट्टा से मुलाकात भी की थी। तब कुछ अभ्यर्थियों ने नाम नहीं लेने की शर्त पर बताया था कि रिजल्ट तैयार है, नीलिमा मैम रिजल्ट जारी करना चाहती हैं, लेकिन आयोग के भीतर ही कुछ लोग इसमें अड़ंगा डाल रहे हैं। अभ्यर्थी कह रहे हैं कि रिजल्ट तैयार है तो फिर देरी का कारण क्या है।
बीस तारीख हो गया, इकतीस जुलाई को मैम ने ये jpsc ने नोटिस दिया था कि यथाशीघ्र रिजल्ट प्रकाशित किया जाएगा और अगले सप्ताह में साक्षात्कार होगा। तो आज बीस दिन हो गया, ये नोटिस आए, दिल्ली से लोग आए हुए हैं, बिहार से लोग आके यहाँ बैठ के इंटरव्यू मॉक इंटरव्यू दे रहे हैं कि कब इंटरव्यू मॉक इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और कुछ दिन पहले यहाँ चेयरमैन मैम साहब ने बोला कि रिजल्ट बन के तैयार है और फिर भी अगर रिजल्ट नहीं आ रहा है और मैम का कल रिटायरमेंट है, अगर कल रिटायरमेंट है और आज अभी तक अभी तक रिजल्ट नहीं प्रकाशित हुआ है तो ये, और सुबह सुबह नोटिस क्या आ जा रहा है, सुबह सुबह अखबार में न्यूज क्या न्यूज आ रहा है कि घंटी वाले टीचर चेक किए। अरे भाई, घंटी वाले टीचर पहले नहीं थे, आपको पता था?
और ये बात खबर कैसे आ जा रहा है कि कौन कौन से टीचर चेक किए थे, इतने सारे टीचर का नाम बाहर आ जाना ये कोई आम बात नहीं है। ये जानबूझ के किया जा रहा है ताकि कॉपी को वापस से चेक करवाया जाए, ताकि कॉपी को ऑफलाइन मोड में चेक करवाया जाए और चेयरमैन मैम के बाद होने चेयरमैन मैम कल रिटायर हो जाएंगी, उसके बाद क्या घपलेबाजी होगी कोई नहीं जानता है। जब रिजल्ट बन के तैयार था अचानक से अब याद आ रहा है उनको, और ये सातवें jpsc में भी हुआ होगा तब तो किसी को नहीं पता, तब तो वहाँ के बच्चे बच्चे बैठ के वहाँ पे जॉब कर रहे हैं, बच्चे बैठ के वहाँ नौकरी कर रहे हैं, और आज अचानक से उनको याद आ रहा है कि अरे भाई हमने तो घंटी टीचर चेक कर लिया था, हमारी नींद खुल गई है।
ग्यारहवीं से तेरहवीं jpsc का विज्ञापन जनवरी दो हज़ार चौबीस में जारी हुआ था। मार्च दो हज़ार चौबीस में प्रीलिम्स की परीक्षा हुई थी, जिसमें तकरीबन साढ़े तीन लाख अभ्यर्थी शामिल हुए थे। सात हजार से कुछ ज्यादा अभ्यर्थियों का चयन मुख्य परीक्षा के लिए किया गया था। बाईस, तेईस और चौबीस जून को मुख्य परीक्षा का आयोजन किया गया। तब से अब तक दो माह बीत चुके हैं, परिणाम जारी नहीं हुआ। हालांकि जुलाई महीने में आयोग ने भरोसा दिया था कि अगस्त के दूसरे सप्ताह में परिणाम जारी कर दिया जाएगा।
हम लोग को ये न्यूज़ के बारे में कितना इसमें ट्रूथ है पता नहीं है, क्योंकि हम लोग को न्यूज़पेपर से ये बात पता चला है। अब ये बात कहाँ से आई है, jpsc का खुद मेरे लोग ये डलवाया है या फेक न्यूज़, इसमें भी कोई प्रूफ नहीं आया है, तो इसमें हम कुछ कमेंट नहीं कर सकते हैं। लेकिन ऐसी सत्यता है इस न्यूज़ में, ये बहुत ख़राब बात है। ये छात्रों के साथ बहुत खिलवाड़ किया जा रहा है, ऐसा नहीं करना चाहिए। सातवां से दसवां हुआ, अभी ग्यारह से तेरहवां हुआ, सब विवाद फंसा हुआ है। सी बी आई का रिपोर्ट भी पहला दूसरा jpsc में आया था, कितना लोग घोटाला हुआ, पेपर चूखा गया, पेपर क्या है, छात्रों के साथ खिलवाड़ी तो किया जा रहा है। हम लोग बताइए कितने साल से तैयारी कर रहे हैं, दो हज़ार सोलह सत्रह से तैयारी कर रहे हैं, अभी कुछ रिजल्ट नहीं आ रहा है। बताइए ये सब क्या सेटिंग गेटिंग करवा रहा है लोग, तेरहवां से ये दसवां तेरहवां वाला jpsc में कुछ पता नहीं चल रहा है। रिजल्ट बोला गया इकतीस अगस्त को कि आप लोग का जारी कर दिया जाएगा, इकतीस जुलाई तुरंत रिजल्ट आएगा दो तीन में, अभी तक रिजल्ट नहीं आया।
गौरतलब है कि हेमंत कार्यकाल में दूसरा मौका है जबकि jpsc परीक्षा का आयोजन किया गया। तीन सौ बयालीस पदों पर भी अधिकारियों की नियुक्ति होनी है। हालांकि मुख्य परीक्षा के नतीजे में देर से अभ्यर्थी डरे हुए हैं। देरी से उन्हें धांधली की आशंका सता रही है। चुनाव की घोषणा कभी भी हो सकती है। एक बार प्रदेश चुनावी मोड में गया तो नतीजे लटक जाएंगे और लटक जाएगा युवाओं का भविष्य भी। बात यह है कि क्या युवाओं का भविष्य वाकई चुनावी मुद्दा बनेगा। फिलहाल के लिए इतना ही। मेरा नाम है अवंतिका और आप देख रहे थे the fourth pillar.